आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा प्रश्न है, तनी हुई डोरी में मूल स्वर की आवृत्ति की गणना कीजिए। डोरी के मूल स्वरक तथा अधिस्वरकों को समझाइए और सिद्ध कीजिए कि डोरी में सम तथा विषम दोनों प्रकार के संनादी उत्पन्न होते हैं, ठीक है? तो देखो क्या होता है कि तनी हुई डोरी में अगर हम आवृत्ति की गणना करेंगे, ठीक है? तो किस, मान लेते हैं कि एल लंबाई की एक डोरी है, ठीक है? जिसका दोनों सिरा क्या है, इस तरह से दो समतल से बंधा हुआ है, ठीक है? दो परिबद्ध सीमा से बंधा हुआ है तो इसमें क्या होगा, तनाव उत्पन्न होता है, ठीक? तो तनाव उत्पन्न होने के कारण अगर हम इसे क्या कर दें, थोड़ा सा अगर हम इसे खिसकाएँ मतलब अगर हम उंगली से इसे दबा करके अगर हटा लें तो इसमें क्या होने लगता है, कंपन उत्पन्न होता है और कंपन के कंपन उत्पन्न होने के कारण क्या होता है कि एक तरंग जो होती है वो क्या जाती है, पर सीमा एक से बी की ओर तरफ़ चलती है, ठीक है। अब चूँकि क्या होता है कि ये जो जब जाती है तो यहाँ पे पी क्या है, ये परिबद्ध सीमा है तो आगे संचरित नहीं हो पाती है तरंग तो यहाँ से क्या हो जाता है, इसका परावर्तन हो जाता है, जिसके कारण जो आपतित और परावर्तित तरंगों के बीच में जो कालांतर होता है उसमें पाई का परिवर्तन आ जाता है। और ये दोनों क्या होते हैं, एक दोनों दोनों परिबद्ध सीमाओं के बीच में दोनों का अध्यारोपण हो जाता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है, अप्रगामी तरंग का निर्माण होता है। और अप्रगामी तरंग बनने के फलस्वरूप क्या होता है, निस्पंद और प्रस्पंद बिंदुओं का निर्माण होता है। निस्पंद बिंदु वे बिंदु होती है जहाँ पे कणों का आयाम क्या हो, शून्य हो, और प्रस्पंद बिंदु वो बिंदु होती है जहाँ पे क्या हो, कणों का आयाम अधिकतम हो, ठीक है। तो दोनों परिबद्ध सीमा पे हमें निस्पंद बिंदु मिलती है और यहाँ पे हमें क्या मिलती है, प्रस्पंद मिलती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये क्या देख रहे हैं, मूल विधा के लिए देख रहे हैं। मूल विधा का अर्थ हुआ कि जब हम क्या करते हैं कि इसकी मूल विधा मतलब जब हम यहाँ पे इसकी मूल जो वास्तविक स्थिति से जब हम इसे थोड़ा क्या करते खिसकाते हैं, तब जो तरंग की जो पहली मूल विधा बनती है वो इस प्रकार से बनती है, ठीक है। फिर इसके लिए हम अलग अलग विधा देखते हैं, जैसे मूल विधा हो गया, ये क्या होता है, प्रथम अधिस्वरक विधा होती है, ठीक है। इसी प्रकार क्या होता है, द्वितीय अधिस्वरक बनता है, द्वितीय अधिस्वरक मतलब हर एक समय के साथ साथ क्या होती है, तरंग के आयाम में भी परिवर्तन होता है और उसके कारण क्या होता है, हर एक विधा हमें अलग अलग मिलती है। तो यहाँ पे देखो बोला जा रहा है कि डोरी के मूल स्वरक तथा अधिस्वरक को समझाइए। तो मूल स्वरक होता है कि जब हम किसी भी डोरी को क्या कर दे रहे हैं, उसको कंपित कर रहे हैं, तो उसकी वास्तविक स्थिति में जो परिवर्तन आता है तुरंत बाद, तो उसकी जो स्थिति होती है वो, और उसके बाद समय के साथ साथ हो रहे तरंगों के आयाम में और उसकी स्थिति में निस्पंद और प्रस्पंद की जो स्थिति में परिवर्तन होता है वो हर एक अधिस्वरक के रूप में हम देखते हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे बोला जा रहा है तनी हुई डोरी में मूल स्वरक की आवृत्ति की हमें गणना करनी है। तो जब मान लो कि जब ये कंपन हो रही है तो इसकी मूल, जब मूल विधा के लिए जो ये आवृत्ति है वो एफ आवृत्ति से कंपित हो रही है, ठीक है। तो कैसे निकालोगे यहाँ पे, तो एक निस्पंद से दूसरे निस्पंद की जो बीच की दूरी होती है वो कितनी होती है, लैम्डा बाई टू के बराबर होती है, ठीक है। तो यहाँ से एल बराबर क्या लिख सकते हो, लैम्डा बटा दो के बराबर, तो लैम्डा बराबर क्या आ गया, दो एल के बराबर, ठीक है।
अब आवृत्ति की गणना करनी है तो एफ़ बराबर क्या होता है? वी बटा लैम्डा। और यहाँ पे देखो क्या है कि जब ये तनाव में है तो इसके लिए जो तनाव है वो क्या मान लेते हैं? टी मान लेते हैं और इस इसका, इस डोरी का रैखिक द्रव्यमान, एकांक लंबाई में जो द्रव्यमान है उसको हम स्मॉल एम से सूचित करते हैं, ठीक है? तो वी बटा लैम्डा हो गया तो एफ़ बराबर क्या लिख देते हैं? वी का मान जो होता है वो क्या होता है? रूट अंडर टी बटा एम के बराबर हम लिखते हैं, जहाँ पर टी क्या है? तनाव है और एम क्या है? रैखिक द्रव्यमान गुने लैम्डा का मान क्या रख देंगे यहाँ पे? एक बटा दो एल के बराबर। तो ये एक बटा दो एल रूट अंडर टी बटा एम क्या आ गई? इसके लिए मूल आवृत्ति आ गई, ठीक है? अब हर एक अधिस्वरक को अगर हम, हर एक अधिस्वरक की आवृत्ति को हम क्या करेंगे? मूल विधा की जो आवृत्ति आई है, मूल आवृत्ति, उससे तुलना करेंगे, जिससे हमें पता चलेगा कि सम और विषम संनादी उत्पन्न हो रहे हैं या फिर किस प्रकार की संनादी उत्पन्न हो रही है, ठीक है? तो अब देखो फिर इस विधा में यहाँ पे हमें क्या प्राप्त हो रहा है? दोनों सिरे पे निस्पंद, यहाँ पे भी हमें क्या प्राप्त हो रहा है? निस्पंद, और ये क्या है? प्रस्पंद बिंदु है, और ये भी क्या है? प्रस्पंद बिंदु है, ठीक? तो दो निस्पंदों के बीच की दूरी हो गई लैम्डा बाई टू, और ये कितनी दूरी हो गई? लैम्डा बाई टू, ठीक? तो लैम्डा एल बराबर क्या लिख सकते हो? लैम्डा बटा दो जोड़ लैम्डा बटा दो, क्योंकि डोरी की लंबाई तो समान रह रही है। तो एल बराबर यहाँ से क्या हो जाएगा? दो लैम्डा बटा दो, ये हो गया लैम्डा बटा लैम्डा के बराबर, ठीक है? तो एल बराबर क्या आ गया? लैम्डा। तो यहाँ से एफ़ बराबर फिर से लिखोगे वी बटा लैम्डा। अब लैम्डा का मान यहाँ पे एल लिखेंगे और वी का मान क्या आ गया? रूट अंडर टी बटा एम इंटू एक बटा एल के बराबर। ये क्या आ गई? द्वितीय अधिस्वरक की आवृत्ति और इसे हम क्या करते हैं? एफ वन से सूचित कर देते हैं, ठीक है? अब इसी प्रकार द्वितीय अधिस्वरक की आवृत्ति निकालते हैं एफ टू। ये बिंदु निस्पंद हो गई, यहाँ पे अभी हमें एक और निस्पंद प्राप्त हो रहा है, यहाँ पे एक और निस्पंद, ठीक? तो ये दूरी कितनी हो गई फिर से लैम्डा बटा दो, ये दूरी लैम्डा बटा दो और ये दूरी लैम्डा बटा दो, ठीक? तो एल बराबर यहाँ से क्या लिखोगे? लैम्डा बटा दो जोड़ लैम्डा बटा दो जोड़ लैम्डा बटा दो, तो ये कितना आ गया यहाँ से तीन लैम्डा बटा दो के बराबर। तो यहाँ से लैम्डा निकालोगे तो ये हो जाएगा दो एल बटा तीन के बराबर, ठीक है? तो यहाँ से एफ टू अगर निकालोगे जो आवृत्ति, तो ये हो जाएगा वी बटा लैम्डा के बराबर, वी का मान रख दो टी रूट अंडर टी बटा एम गुने लैम्डा का मान क्या रख दोगे? एक बटा दो एल बटा तीन, तो ये क्या आ जाएगा? ये तीन बटा दो एल के बराबर। तो एफ टू बराबर कितना आ जाएगा? तीन बटा दो एल रूट अंडर टी बटा एम के बराबर, ठीक है? ये आ गई द्वितीय अधिस्वरक। इसी प्रकार से हम तृतीय अधिस्वरक भी निकाल सकते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे देखो दो अधिस्वरक से ही हमें पता चल जाएगी कि आवृत्ति सम गुणज आ रही है या विषम गुणज या दोनों, ठीक है? अब देखो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे क्या कर दे, इसे दो से गुना और दो से भाग कर दे इस आवृत्ति को, तो एफ वन बराबर हमें क्या प्राप्त हो जाएगी? दो बटा दो रूट अंडर टी बटा एम, यहाँ पर ये क्या आ जाएगी? एल के बराबर, ठीक है? तो यहाँ पे हम एक बटा दो एल रूट अंडर टी बटा एम को हम क्या लिख सकते हैं? मूल आवृत्ति के बराबर लिख सकते हैं। तो एफ वन बराबर ये क्या आ जाएगा? दो एफ के बराबर। तो ठीक उसी प्रकार यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा, एफ टू को यहाँ पे एक बटा दो एल रूट अंडर टी बटा एम को फिर से हम मूल आवृत्ति के बराबर लिख सकते हैं। तो एफ टू बराबर यहाँ से क्या आ जाएगा? तीन एफ के बराबर, ठीक है? तो यहाँ पे देखो क्या आ रहा है कि मूल आवृत्ति का ये क्या है? समगुणज है और ये क्या आ रहा है यहाँ पे? विषम गुणज, ठीक है? तो यहाँ पे यहाँ से क्या सिद्ध होता है कि जो तनी हुई डोरी होती है उसमें सम और विषम दोनों प्रकार की संनादी उत्पन्न होते हैं, ठीक है। सम और विषम दोनों संनादी उत्पन्न होते हैं, ठीक है। यहाँ से ये क्या होता है, सिद्ध होता है। और यहाँ पे प्रश्न में बोला जा रहा था कि कि सिद्ध करने के लिए और बोला जा रहा था कि तनी हुई डोरी में मूल स्वर की आवृत्ति की गणना करें, तो मूल स्वर की जो आवृत्ति होगी वो कितनी हो जाएगी, एक बटा दो एल रूट अंडर टी बटा एम के बराबर। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।